हेलो गाइस, नमस्कार, welcome to ONLINE GYAN BY ANAND। तो मेरे उत्तराखंड के साथियों, शाम का बज चुका है आठ। उत्तराखंड सामान्य ज्ञान की जो हमारी डेली ONE LINER महासीरीज जारी है उसको आगे बढ़ाते हैं। साथियों, इस सीरीज का आज हमारे बावनवा पार्ट है, इक्यावन पार्ट यदि आपको देखने हैं तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में यदि आप जाते हैं तो वहाँ हमने इन वीडियोज़ को एक ही प्लेलिस्ट में डाला है। उस प्लेलिस्ट की लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, ताकि आप लोग आसानी से हमारे उन लेक्चरों तक पहुंच पाए। ये सीरीज आपके लिए महत्वपूर्ण है साथियों, क्योंकि जो भी आपके उत्तराखंड के एग्जाम होने वाले हैं जिसमें उत्तराखंड जीके का पोर्शन रहेगा, इन्हीं से आएगा एग्जाम में। आप लोग भरोसा बनाए रखना, जरूर वॉच करना। तो बावनवा पार्ट का आज का पहला प्रश्न आपको ले चलते हैं साथियों। आज भी हमने उत्तराखंड जीके के बहुत महत्वपूर्ण सवाल इसमें रखे हुए हैं विद इंपॉर्टेंट फैक्ट के साथ, तो पूरा वीडियो ध्यान से और अच्छे तरीके से जरूर देखें साथियों। तो पहला सवाल है, Uttarakhand state seed certification authority की स्थापना उत्तराखंड में कब की गई? तो उत्तराखंड में स्टेट सीड सर्टिफिकेशन अथॉरिटी की स्थापना कब हुई? चौदह मार्च 2001 को। साथियों, स्टेट सीड सर्टिफिकेशन क्या होता है? सीड मतलब होता है, क्या होता है साथियों? बीज होता है। तो हमारे उत्तराखंड के किसान भाइयों को उत्तम कृषि के लिए एक उत्तम कीज जो बीज है उसको मुहैया कराना हमारी सरकार की प्राथमिकता है, उत्तराखंड सरकार की प्राथमिकता है। इसीलिए उत्तराखंड स्टेट ने सीड सर्टिफिकेशन अथॉरिटी की स्थापना अपने उत्तराखंड में चौदह मार्च 2001 से एक से प्रारंभ करी। इसके बाद हमारे उत्तराखंड के किसानों को एक उत्तम बीज मुहैया कराना ताकि उनकी जो कृषि है एक अच्छी बीजाणुरोहित हो, तो इसीलिए इसकी स्थापना कब हुई? चौदह मार्च 2001 को। दूसरा सवाल, राज्य में किसान रत्न योजना कब शुरू की गई थी? तो राज्य ने, हमारे उत्तराखंड राज्य ने किसान रत्न योजना प्रारंभ की सन 2001 में। कब की गई साथियों आपको बता दें, इस किसान रत्न योजना में केंद्र सरकार का भी रोल है। केंद्र सरकार की महत्वाकांक्षी योजना है। इसके तहत जो किसान भाई जो है कृषि क्षेत्र से जुड़े हुए हैं उनको सालाना जो है इसमें पेंशन दी जाती है। आजकल तो खैर तीन तीन महीने में मिलने लग गई है। तो कृषक से, कृषि क्षेत्र से जुड़े हुए हमारे किसान भाइयों को इस एक पेंशन मुहैया कराना इसका उद्देश्य है। तो किसान रत्न योजना की शुरुआत हमारे उत्तराखंड राज्य में कब हुई? 2010 में हुई। तीसरा सवाल, ब्रिटिश गढ़वाल में कामिनी का संबंध किससे था? तो ब्रिटिश गढ़वाल में कामिनी उसे कहा जाता था, तो लगान वसूल करता था। तो लगान वसूल करने वाले व्यक्ति को किस नाम से जाना जाता था? कामिनी नाम से जाना जाता था। अगला सवाल, ब्रिटिश कालीन न्याय व्यवस्था में सर्वोच्च पदाधिकारी कौन था? तो ब्रिटिश कालीन न्याय व्यवस्था में सर्वोच्च पदाधिकारी कौन होता था? कुमाऊं कमिश्नर होता था। तो सर्वोच्च जो होता था साथियों, ब्रिटिश का जो कालीन जो न्याय व्यवस्था थी या ब्रिटिश काल में सबसे ऊंचा जो पद होता किसका होता था? कुमाऊं कमिश्नर का होता था हमारे क्षेत्र में।
न कि वहाँ पे वहाँ पे किसका होता था साथियों? वायसराय का होता था, आप लोग सब जानते हो। तो कुमाऊं क्षेत्र में सर्वोच्च पदाधिकारी किस का नाम था? कुमाऊं कमिश्नर। जो पहला कौन था? ई गार्डनर बना था। कब बना था? 1815 में। तो ब्रिटिश कालीन न्याय व्यवस्था में सर्वोच्च पदाधिकारी नाम कुमाऊं कमिश्नर है। अगला सवाल, अल्मोड़ा व पौड़ी में किस वर्ष जेल का निर्माण किया गया? तो अल्मोड़ा और पौड़ी में अंग्रेजों ने जेल का निर्माण किया, अल्मोड़ा में किया 1816 में और पौड़ी में किया 1850 में। अच्छा सवाल है भी, अल्मोड़ा में जेल का निर्माण अंग्रेजों ने कब किया? 1816 में। और पौड़ी में जेल का निर्माण किस वर्ष किया अंग्रेजों ने? 1850 वर्ष में। अगला सवाल, किस एक्ट के तहत कानूनों को इंस्पेक्टर व प, जो पटवारियों को सब इंस्पेक्टर का अधिकार दिया गया? तो किस एक्ट के तहत उत्तराखंड में कानूनों को इंस्पेक्टर और पटवारियों को सब इंस्पेक्टर का अधिकार अंग्रेजों ने दिया? साथियों, कोर्ट ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर। तो कोर्ट ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर के तहत अंग्रेजों ने कानूनों को इंस्पेक्टर और पटवारी को सब इंस्पेक्टर का अधिकार दिया। अगला सवाल है, गढ़वाल राइफल की दूसरी बटालियन कब स्थापित हुई? तो गढ़वाल राइफल की दूसरी बटालियन स्थापित हुई साथियों 1901 में। आप लोग सब जानते हो गढ़वाल राइफल का जो बेस है वो कहाँ पे है? लैंसडाउन में है। तो जो कहाँ पे है साथियों? गढ़वाल राइफल का मुख्यालय लैंसडाउन में है। आप बात करें साथियों गढ़वाल राइफल के फर्स्ट बटालियन की, तो गढ़वाल राइफल की स्थापना lieutenant colonel E P Mainwaring, तो lieutenant colonel E P Mainwaring ने कुछ राजपूतों को मिलाकर, कुछ ब्राह्मणों को मिलाकर, कुछ गढ़वाली सैनिकों को मिलाकर lieutenant colonel E P Mainwaring ने 5 मई अठारह सौ सतासी को अल्मोड़ा में पहली बटालियन की स्थापना की थी गढ़वाल राइफल की। कब? 5 मई अठारह सौ सतासी ईस्वी को। किसने? ई पी मेनवारिंग, जो लेफ्टिनेंट कर्नल था ब्रिटिश। और साथियों आपको बता दें कुछ महीने ही हमारा यह बटालियन इस क्षेत्र में रही, यानी अल्मोड़ा में रही। 4 नवंबर अठारह सौ सतासी को कालू का डांडा गढ़वाल में इस, इस बटालियन को स्थानांतरित कर दिया था। और बात करें कुछ और इसका नाम साथियों कुछ समय बाद क्या रखा था? लैंसडाउन रख दिया था, क्योंकि तत्कालीन हमारे भारत का जो वायसराय था लैंसडाउन था, तो लैंसडाउन के नाम पर ही इस क्षेत्र का नाम लैंसडाउन रख दिया था साथियों। तो 5 मई अठारह सौ सतासी को गढ़वाल राइफल की पहली बटालियन का निर्माण कर्नल ई पी मेनवारिंग ने अल्मोड़ा में की और दूसरी बटालियन कब बनी? 1901 में बनी। पहली बटालियन का निर्माण अल्मोड़ा में हुआ। कुछ दिन बाद यानी कुछ महीनों बाद इसका मुख्यालय 4 नवंबर अठारह सौ सतासी को कालू का डांडा में पहुंचा दिया था और कुछ समय बाद इसका नाम लैंसडाउन रख दिया था, क्योंकि उस समय हमारे भारत का वायसराय कौन था? लैंसडाउन था। तो इतने फैक्ट आपको प्रश्न मिल गए, तो जरूर याद करना इनको भी। पहली बार वैज्ञानिक पद्धति भूमि बंदोबस्त करने वाला ब्रिटिश कौन था? तो वैज्ञानिक पद्धति से उत्तरा कुमाऊं क्षेत्र में या ब्रिटिश गढ़वाल में भूमि बंदोबस्त करने का जो जिम्मा है वो जाता है साथियों कमिश्नर वैकेट को।
उनके द्वारा अठारह में पहली बार वैज्ञानिक पद्धति से भूमि बंदोबस्त किया गया था। अगला सवाल, तराई भाबर में किस वर्ष ब्रिटिश सरकार ने चराई पर कर लगाया था? तो चराई मतलब साथियों पशु जो चराते थे उनसे भी कर वसूल करते थे अंग्रेज लोग। तो ब्रिटिश सरकार ने पशु चराने वालों के लिए भी कर दिन लगा लगा दिया था कब? 1909 से। तो तराई भाबर में जो चरवाहे थे, जो पशु चारक थे, उनको कर देना होता था यदि वो पशुएं चराते थे। तो यह प्रथा जो है, यह व्यवस्था 1909 से इनके द्वारा लागू की गई, तो आपको पता होना चाहिए। कुमाऊं भाबर में खेती हर न्याय विधि नैनीताल जिले की स्थापना कब की गई? तो कुमाऊं भाबर में खेती हर न्याय विधि की नैनीताल में स्थापना की गई 1906 में। टिहरी रियासत में कुल कितने भूमि बंदोबस्त किए गए? अच्छा सवाल है, इसके फैक्ट भी आपको अवगत करा देते हैं। तो टिहरी रियासत में कुल कितने बंदोबस्त हुए साथियों? भूमि बंदोबस्त पांच भूमि बंदोबस्त हुए। तो टिहरी रियासत जो कि जो कि अलग था साथियों, ब्रिटिश गढ़वाल से अलग था। तो पहला जो भूमि बंदोबस्त किया गया सुदर्शन शाह के द्वारा टिहरी में किया गया, कब? 1823 में। तो 1823 में टिहरी में पहला भूमि बंदोबस्त किया सुदर्शन शाह ने, और कुल मिला के पांच बंदोबस्त हुए। और अंतिम जो बंदोबस्त किया नरेंद्र शाह ने किया उन्नीस सौ तेईस ईस्वी में। तो ये भी आपको पता होना चाहिए, ये भी एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है। उन्नीस सौ तेईस चौबीस ईस्वी में लगभग नरेंद्र शाह ने किया था। तो 1924 आप मान के चलो, 1924 में नरेंद्र शाह ने अंतिम पांचवा भूमि बंदोबस्त किया और पहला किसको किसने किया? अठारह सौ तेईस में सुदर्शन शाह ने टिहरी में, क्योंकि टिहरी राजशाही थी, यहाँ पे अंग्रेजों का कोई भी हुक्म नहीं चलता था, आप लोग सब जानते हो। 1832 में मसूरी में सर्वेक्षण कार्यालय खोला था। तो 1832 में मसूरी में सर्वेक्षण कार्यालय खोला था सर्वेसर जनरल कर्नल एवरेस्ट, जिसका नाम हमारे जो सबसे ऊंची चोटी है साथियों विश्व की, माउंट एवरेस्ट, इन्हीं के नाम पर पड़ा। और इनका जो सर्वेक्षण कार्यालय था 1832 में मसूरी में इनने अपना कार्यालय खोला। अगला सवाल, तारकोट व मई कोटली हिमानी किस जनपद में स्थित है? तारकोट व मई कोटली हिमानी जो है हमारी बागेश्वर जनपद में स्थित है। फ्रैंक स्मिथ ने फूलों की घाटी की तुलना किससे की थी? तो फ्रैंक स्मिथ ने फूलों की घाटी की तुलना किससे की थी? आयरलैंड से की थी। साथियों आप लोग जानते होंगे फ्रैंक स्मिथ को ही, इसने ही, फ्रैंक स्मिथ ने ही हमारे जो चमोली में स्थित फूलों की घाटी है उसकी खोज की थी। फ्रैंक स्मिथ जो है यहाँ पे कामेट पर्वत की चढ़ाई के लिए आया था और उनको दिख गई यहाँ पे फूलों की घाटी और उनने यहाँ से साथियों 500 प्रजातियों ले भी गया फूलों की। और साथियों आपको बता दें इसका जिक्र, इस फूलों की घाटी का जिक्र जो है हमारे जो पुराण है उसमें भी है, जो महा महापुराण है उसमें भी है। इसमें इसको न महा जो महाभारत में इसको नंदा कानन कहा गया, तो महाभारत में इसको नंदा कानन कहा गया है। और आप लोग जानते हो उसका क्षेत्रफल कितना है, फाइव किलोमीटर वर्ग किलोमीटर है इसका क्षेत्रफल। और आप लोग जानते हो उसकी 1931 में फ्रैंक स्मिथ ने इसकी खोज की थी और उन्नीस सौ बयासी में इसको राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा हमारे भारत सरकार ने दिया और 2005 में यूनेस्को ने इसको विश्व धरोहर की सूची में शामिल किया था। इतने फैक्ट आपको याद रखने ताकि कहीं से भी प्रश्न आता है तो आपका छूटे ना। तो ठीक है साथियों, इसको वैली ऑफ फ्लावर्स भी कहा जाता है। अगला है मजर खाली बुग्याल किस खेल के लिए प्रसिद्ध है? तो मजर खाली बुग्याल गोल्फ के लिए प्रसिद्ध है साथियों। हल्द्वानी में प्रथम बार रेल का आगमन कब हुआ? तो हल्द्वानी में प्रथम बार रेल का आगमन हुआ अठारह सौ चौरासी पिचासी में। ब्रिटिश औपनिवेशिक काल का स्वर्ण युग किस कमिश्नर के कार्यकाल को कहा जाता है? तो ब्रिटिश औपनिवेशिक काल का स्वर्ण युग कहा जाता है हेनरी रैमजे को। हेनरी रैमजे हमारे उत्तराखंड कुमाऊं का कमिश्नर बना अठारह सौ छप्पन से अठारह सौ चौरासी तक। आपको बता दें हेनरी रैमजे का जो कार्यकाल था उसे कुमाऊं का स्वर्ण काल भी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि हेनरी रैमजे साधु कमिश्नर बनने बनने से पहले भी अपने यहाँ पे जो कुमाऊं के पहले कमिश्नर बने हुए थे वहाँ पर छोटे-छोटे पदों में कार्य करता था, यानी छोटे-छोटे पदों से होकर यह कमिश्नर बना था। तो इसको पूरी नॉलेज थी साथियों कुमाऊं की, पूरी यहाँ की बोली भाषा भी हल्का फुल्का इसको आती थी। तो इसी समय के काल को स्वर्णयुग ब्रिटिश औपनिवेशिक काल का माना जाता है। पाताल भुवनेश्वर गुफा के निकट अन्य गुफा कौन सी है? तो पाताल भुवनेश्वर गुफा कहाँ कहाँ है हमारी? गंगोली हाट में, जो पिथौरागढ़ का एक क्षेत्र है। तो पाताल भुवनेश्वर गुफा के निकट एक अन्य गुफा है, उसका नाम है Sheetla Devi. Western Tibet and British border land की किसकी रचना है? तो Western Tibet and British border land किसकी रचना है? सी ए सेरिंग। तो सी ए सेरिंग की रचना है Western Tibet and British borders land. अच्छा सवाल है भी। किस कमिश्नर ने तिब्बत की यात्रा की थी? वो कौन सा कुमाऊं का कमिश्नर था जिसने तिब्बत की यात्रा की थी? इनका नाम है सी ए सेरिंग। तो सी ए सेरिंग के द्वारा तिब्बत की यात्रा की गई थी। चांचरी मंदिर व वन देवी मंदिर कहाँ स्थित है? तो चांचरी मंदिर व वन देवी मंदिर हमारा अल्मोड़ा के द्वारहाट में। उत्तर प्रदेश के किस स्थान में कुणिंद मुद्राएं प्राप्त हुई है? उत्तर प्रदेश का वह स्थान आपको बताना है जहाँ पे कुणिंद मुद्राएं हमारी मिली हैं। तो वेहट जो सहारनपुर का एक क्षेत्र है वहां पे कुणिंद जो हमारा कुणिंद वंश जो हमारे यहाँ पे ऐतिहासिक वंश है उसके मुद्राएं मिली हुई हैं सहारनपुर जो वेहट में है। Thomas college of civil engineering Roorkee की स्थापना के समय कुमाऊं का कमिश्नर कौन था? तो Thomas college of civil engineering Roorkee की स्थापना अठारह सौ रुड़की की स्थापना के समय कुमाऊं कमिश्नर कौन था? जे एन वेटन। महेश्वर ताल कहाँ पर स्थित है? तो महेश्वर ताल हमारा मुनस्यारी पिथौरागढ़ में स्थित है। किस वर्ष अल्मोड़ा में पहला महिला चिकित्सालय खोला गया? तो अल्मोड़ा में पहला महिला चिकित्सालय खोला गया 1927 में। कुमाऊं में सविनय अवज्ञा आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो कुमाऊं में सविनय अवज्ञा आंदोलन जो हमारा महात्मा गांधी जी ने प्रारंभ किया था, इसका नेतृत्व कुमाऊं क्षेत्र में पंडित गोविंद बल्लभ पंत ने किया था। गढ़वाल में पंचांग प्रकाशित करने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? तो गढ़वाल में पंचांग प्रकाशित करने वाले प्रथम व्यक्ति हमारे पंडित महीधर डंगवाल थे। उत्तराखंड क्रांति दल की स्थापना का मुख्य उद्देश्य क्या था? साथियों आपको बता दें, उत्तराखंड क्रांति दल की स्थापना उस समय के हमारे तत्कालीन कुमाऊं यूनिवर्सिटी के कुलपति देवी दत्त पंत ने की थी 25 जुलाई 1979 को। तो कुलपति जी जो हमारे उस समय के कुमाऊं यूनिवर्सिटी के कुलपति थे देवी दत्त पंत या डी डी पंत भी हम इनको कहते हैं, 25 जुलाई 1979 को इनके नेतृत्व में, इनकी अध्यक्षता में उत्तराखंड क्रांति दल की स्थापना की गई थी। और साथियों आपको बता दें इसका मेन उद्देश्य क्या था इस क्रांति दल के स्थापना का, कि पृथक राज्य हेतु आंदोलन यानी यूपी से अलग होने का उद्देश्य इसका था। और आपको बता दें कभी-कभी यह भी पूछ जाता है उत्तराखंड क्रांति दल गठन के बाद पहला विधायक कौन बना? तो 1980 में चुनाव हुए विधानसभा के और क्रांति दल से विधानसभा का चुनाव जीता जसवंत सिंह बिष्ट ने। तो उत्तराखंड क्रांति दल का पहला विधायक कौन बना? जसवंत सिंह बिष्ट 1980 में। यह भी अच्छा सवाल है। कौन सा कुमाऊं कमिश्नर लॉर्ड डलहौजी का चचेरा भाई है? तो कौन सा कुमाऊं कमिश्नर लॉर्ड डलहौजी का चचेरा भाई है? हेनरी रैमजे तो था कुमाऊं कमिश्नर लॉर्ड डलहौजी का चचेरा भाई था। किस आयोग ने भाषा के आधार पर उत्तराखंड को पृथक राज्य बनाने की संस्तुति पेश की थी? तो फजल अली आयोग 1955 में जो गठित आयोग था उसने भाषा के आधार पर उत्तराखंड को पृथक राज्य बनाने की संस्तुति पेश की थी। मणिमान, मनदेव और मनिया मंदिर समूह किस जनपद में है? तो अल्मोड़ा के द्वारहाट मंदिर समूह में आते हैं ये मंदिर। अगला है रतन देवल मंदिर समूह किस जनपद में है? तो रतन देवल मंदिर समूह हमारा अल्मोड़ा जनपद में स्थित है। शीतला देवी मंदिर कहाँ स्थित है? तो शीतला देवी मंदिर अल्मोड़ा में बारह सौ सत्तावन से स्थापित है। राम पादुका तीर्थ किस जनपद में? तो राम पादुका तीर्थ हमारे अल्मोड़ा जनपद में है, चौखुटिया विकास खंड में। अगला सवाल, राम पादुका से लगी पहाड़ियों को किस नाम से जाना जाता है? तो राम पादुका से लगी जो पहाड़ियां होती हैं, पहाड़ियां हैं हमारी, उनको जाना जाता है असुर फाट के नाम से। जो राम पादुका तीर्थ कहाँ पे है? अल्मोड़ा में चौखुटिया विकासखंड क्षेत्र में है। और राम पादुका से लगी जो पहाड़ियां हैं उनको हम जानते हैं असुर फाट के नाम से। असुर का क्षेत्र भी हम अल्मोड़ा को कहते हैं। साथियों, राज्य में मईगाड़ झरना कहाँ पर स्थित है? तो राज्य में मईगाड़ झरना स्थित है देहरादून के लखवाड़ विकास नगर में। अच्छा सवाल है भी।
राज्य में सती प्रथा पर अंकुश लगाने वाला कमिश्नर के रूप में हम किसे जानते हैं? तो कमिश्नर ट्रेल, जो साथियों हमारे कुमाऊं का कमिश्नर बना 1816 में और स्थायी तरीके से बना 1817 से लेकर 1835 तक। और इसने साथियों एक के बाद एक काम यहाँ पे किए और तो ब्रिटिश अंग्रेजों का जो राज्य स्थापना कह सकते हैं हम, इनके द्वारा ही यहाँ पे किया गया पूर्ण तरीके से, क्योंकि इनके द्वारा भूमि बंदोबस्त यहाँ पे किया गया पहला। कई तरह से एक नेक काम इनके द्वारा अपने क्षेत्र के लिए किए गए। और राज्य में सती प्रथा पर अंकुश जो लगाया गया था कमिश्नर ट्रेल के ही द्वारा लगाया गया था। सती प्रथा क्या होती है साथियों? किसी महिला का यदि पति किसी कारणवश देहांत हो जाता है तो उन्हीं उसी आग में उनको भी कूदना होता था। आप लोग सब जानते होंगे, इतिहास में हम पढ़ चुके हैं। राज्य में सबसे उदारवादी नेता के रूप में हम किसे जानते हैं? तो राज्य का जो सबसे उदारवादी नेता था हमारा पंडित गोविंद बल्लभ पंत जी, जिनको साथियों भारत सरकार ने उन्नीस सौ सत्तावन में अपना भारत रत्न भी दिया था। गढ़वाल का साइमन पीटर किसे बोला जाता है? तो गढ़वाल का साइमन पीटर कहा जाता है ख्याली राम ओढ़ को। तो गढ़वाल का साइमन पीटर किसे बोला जाता है? ख्याली राम ओढ़ को। उत्तराखंड के किस व्यक्ति को जननायक के नाम से जाना जाता है? तो उत्तराखंड का वह व्यक्ति आपको बताना है जिस, जिसको हम उत्तराखंड का जननायक कहते हैं। तो हरगोविंद पंत जी को उत्तराखंड का जननायक कहा जाता है। राज्य में सर्वो सर्वप्रथम लेप्रोसी मिशनरी की स्थापना कब और कहाँ की गई? तो राज्य में सर्वप्रथम लेप्रोसी मिशनरी की स्थापना चंडाक, जो कि पिथौरागढ़ क्षेत्र के अंतर्गत आता है, तो अठारह में लेप्रोसी मिशनरी की स्थापना चंडाक पिथौरागढ़ क्षेत्र में की गई। पुनेड़ा गाड़ व चुफला गाड़ किसकी सहायक नदी है? तो पुनेला गाड़ और चुफला गाड़ हमारी नंदाकिनी नदी की सहायक नदियां। धमोरी ताल किस जनपद में स्थित है? तो धमोरी ताल है साथियों हमारा पिथौरागढ़ के मुनस्यारी क्षेत्र में स्थित। किस वर्ष दयानंद सरस्वती ने कुंभ मेले में हरिद्वार की यात्रा की थी? तो दयानंद सरस्वती जो आर्य समाज के संस्थापक माने जाते हैं दयानंद सरस्वती, उनने भी हमारे उत्तराखंड की यात्रा की थी और कुंभ मेला जब लगा हुआ था अठारह सौ पिचासी में, तब वो यहाँ हरिद्वार में आए हुए थे। हल्द्वानी में महिला आर्य समाज की स्थापना किसने, किसके अध्यक्षता में की गई? तो हल्द्वानी में महिला आर्य समाज की स्थापना की गई थी उन्नीस सौ अट्ठावन में माता वेदवती फगवाड़ी के द्वारा। तो उन्नीस सौ अट्ठावन में माता वेदवती फगवाड़ी के द्वारा हल्द्वानी में महिला आर्य समाज की स्थापना की गई। उत्तराखंड में आध्यात्मिक पर्यटन किसका शोध ग्रंथ है? उत्तराखंड में आध्यात्मिक पर्यटन है सरिता शाह का उन्नीस सौ निन्यानवे में इस यह शोध ग्रंथ है। तो उत्तराखंड में आध्यात्मिक पर्यटन किसका शोध ग्रंथ है? सरिता शाह का उन्नीस सौ निन्यानवे में इस शोध ग्रंथ को पेश किया गया। हिमयाड़ पट्टी कहाँ पर स्थित है? तो हिमयाड़ पट्टी हमारी टिहरी गढ़वाल में स्थित है। तो हिल मोटर ट्रांसपोर्ट कंपनी 1920 की स्थापना किसने की थी? तो हिल मोटर ट्रांसपोर्ट कंपनी 1920 की स्थापना ललिता प्रसाद टमटा ने अल्मोड़ा में की थी। अच्छा सवाल है साथियों, हिल मोटर ट्रांसपोर्ट कंपनी की स्थापना कब और किसने की थी? तो 1920 में अल्मोड़ा में ललिता प्रसाद टमटा ने हिल मोटर ट्रांसपोर्ट कंपनी की स्थापना की गई थी। राज्य में दीनदयाल उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो राज्य में दीनदयाल उद्यान है चौबटिया अल्मोड़ा में। चमोली स्थित रूपकुंड का प्रसार किस घाटी के अंतर्गत आता है? तो चमोली स्थित रूपकुंड का प्रसार है योरांगली घाटी के अंतर्गत आता है। महादेवी कन्या पाठशाला की जो स्थापना है वो कहाँ पर और कब की गई? तो महादेवी कन्या पाठशाला की स्थापना देहरादून में 15 सितंबर 1902 को की गई। प्रथम गढ़वाल एमबीबीएस कौन है? तो प्रथम गढ़वाल एमबीबीएस की जो पदवी मिली वो मिली साथियों अंबादत्त नैथानी जो है हमारे गढ़वाल क्षेत्र के पहले एमबीबीएस डिग्री लेने वाले व्यक्ति हैं। गोरखाली में सैन्य शिविर कहलाता तो गोरखाली में सैन्य शिविर कहते हैं खलंगा को। राज्य के किस व्यक्ति का संबंध नूरनांग युद्ध से है? तो नूरनांग युद्ध से जसवंत सिंह रावत का संबंध है। तो इंद्रमणि बड़ौनी किस नृत्य से पारंगत थे? तो केदार नृत्य से पारंगत थे हमारे इंद्रमणि बड़ौनी जी, महासाहित्यकार भी हैं। ये किस नृत्य को करते थे? केदार नृत्य को। पिथौरागढ़ जनपद में विजयदशमी से एक दिन पूर्व किस मेले का आयोजन किया जाता है? तो पिथौरागढ़ जनपद में विजयदशमी से एक दिन पूर्व किया जाता है। चौमू देवता में चौफुकिया जो मेला लगता है उससे पूर्व विजयदशमी के दिन एक मेले का आयोजन किया जाता है, चौफुकिया मेला जो चौमू देवता का मेला है। उत्तराखंड चार धाम यात्रा का ब्रांड एम्बेसडर कौन है? उत्तराखंड चार धाम यात्रा का ब्रांड एम्बेसडर है वर्तमान में विराट कोहली जी। कुमाऊं क्षेत्र में सबसे लंबे अवधि वाला मेला तो पूर्णागिरी मेला जो चंपावत टनकपुर क्षेत्र में लगता है साथियों, यह मेला एक एक महीने तक चलता है लगभग। तो कुमाऊं क्षेत्र का यह सबसे लंबी अवधि पर लगने वाला मेला है। श्रीनगर गढ़वाल राजनीतिक सम्मेलन 1938 की अध्यक्षता किसने की थी? तो श्रीनगर गढ़वाल राजनीतिक सम्मेलन 1938 की अध्यक्षता की थी प्रताप सिंह नेगी के द्वारा। राज्य के किस स्थान को फिरंगी राजनीति का क्रीड़ा स्थल कहते हैं? तो राज्य का को कौन सा स्थान है जिसे फिरंगी राजनीति का क्रीड़ा स्थल कहते हैं? दुगड्डा। क्योंकि आप लोग जानते हो साथियों, जो भी सम्मेलन हो रहे थे राजनीति से संबंधित और ट्रेनिंग भी यहाँ पे दी जा रही थी, आपको क्या करना है कैसे करना है, यानी राजनीतिक चेतना जो जगाई जा रही थी इसी दुगड्डा क्षेत्र में जगाई जा रही थी भारत आज़ादी के लिए। भटवाड़ी में मनाए जाने वाली हारुणी मेले का संबंध है, तो भटवाड़ी में जो हारुणी मेला का आयोजन होता है वो किसके लिए होता है? फसल से संबंधित है हारुणी मेला। नंदा देवी देवी कन्या धन योजना में कितनी राशि मिलती है? ये कितनी मिलती है? पचास हजार रुपये मिलती है, सब लोग आप जानते हो।
तो साथियों ये हो चुके हैं हमारे आज के सवाल। कैसे लगे आपको कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और हमारे पहले के पार्ट आपको देखने हैं तो link in description box, all part आपको एक ही प्लेलिस्ट में उपलब्ध हो जाएंगे। फिर लाऊंगा मैं ऐसे पार्ट आपके समूह, तो बने रहेगा हमारे चैनल के साथ। धन्यवाद, गॉड ब्लेस यू।